नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से Deshi Bhakti चैनल में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि आपको राशि के हिसाब से कौन कौन सी चीज़ें खाना चाहिए जो कि आपको बहुत ज़्यादा लाभदायक होंगी। तो दोस्तों, इस वीडियो को अगर अभी तक, इस चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाइए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, ज्योतिष के अनुसार जिन लोगों की कुंडली में ग्रहों से संबंधित दोष होते हैं उन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। कुंडली के दोष दूर करने के लिए बताए गए उपायों में से एक ये है कि हमें राशि अनुसार कुछ खास चीज़ें खाने में शामिल करना चाहिए। तो हम आपको बताने जा रहे हैं कि राशि के हिसाब से कौन-कौन सी चीज़ें आपके लिए ज़्यादा लाभदायक हैं। मेष राशि वालों को मसूर की दाल, बेसन और गेहूं खाना चाहिए और तांबे के बर्तन में पका भोजन उनके लिए शुभ रहता है। वृष राशि वालों को चावल, दही और दूध से बनी चीज़ें खाना चाहिए। चांदी के बर्तन में भोजन उनको खाना चाहिए। मिथुन राशि वालों को मूंग की दाल, गेहूं, हरी सब्जियां और सोने या चांदी के बर्तन में खाना शुभ रहता है। कर्क राशि वालों को चावल, दूध, दही से बनी चीज़ें खाना चाहिए और चांदी के बर्तन में भोजन करने से कुंडली के दोष दूर हो सकते हैं। सिंह राशि वालों को गेहूं, अरहर की दाल, मसूर की दाल और चावल खाना चाहिए और तांबे के बर्तन में भोजन करने से दोष दूर हो सकते हैं। कन्या राशि वालों को मूंग की दाल, गेहूं और हरी सब्जियां खाना चाहिए। इनके लिए सोने या चांदी के बर्तन शुभ रहते हैं। तुला राशि वालों को चावल, दही, दूध से बनी चीजें खाना चाहिए। चांदी के बर्तन में भोजन करना शुभ रहता है। वृश्चिक राशि वालों को मसूर की दाल, बेसन और गेहूं खाना चाहिए और तांबे के बर्तन में पका भोजन शुभ रहता है। धनु राशि वालों को अरहर की दाल, चने की दाल और गुड़ सेव फल खाना चाहिए। इन लोगों के लिए सोने के बर्तन शुभ रहते हैं। मकर राशि वालों को तला हुआ भोजन, उड़द की दाल, केला खाना चाहिए और इनके लिए लोहे के बर्तन अच्छे रहते हैं। कुंभ राशि वालों को तला हुआ भोजन, उड़द की दाल और केला खाना चाहिए और मकर की तरह ही इनके लिए लोहे के बर्तन शुभ रहते हैं। मीन राशि वालों को अरहर की दाल, चने की दाल, गुड़, सेवफल खाना चाहिए और इनके लिए सोने के बर्तन में पका खाना शुभ रहता है। तो दोस्तों, इस तरह से हमने आपको इस वीडियो में बताया कि आपको राशि के हिसाब से क्या-क्या खाना चाहिए और किस बर्तन में खाना चाहिए जिससे आपकी कुंडली के दोष दूर हो सके। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें इस तरह के वीडियो पाने के लिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। अगर आपने अभी तक इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया तो इस तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।